अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel which is IT with Sonia Rajput. अगर आप whatsapp पर अक्सर स्टेटस लगाते हैं तो आज मैं आपको whatsapp के एक बहुत ही ज़बरदस्त फीचर के बारे में बताने वाली हूँ, जिससे डेफिनेटली आपको स्टेटस लगाने की सेटिंग्स में हेल्प मिलेगी और आपका टाइम भी सेव होगा। तो यहाँ वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि whatsapp के लेटेस्ट फीचर्स एंड अपडेट से रिलेटेड मैं वीडियोस को अपलोड करती रहती हूँ। अगर आप मेरी उन वीडियोस को वॉच करना चाहते हैं तो उनका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या इस वीडियो के एंड पे एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसे क्लिक करके इस टॉपिक से रिलेटेड आप मेरी ऑल वीडियोस को वॉच कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आप whatsapp पर स्टेटस लगाते हैं तो कभी ना कभी स्टेटस लगाते हुए आपने सोचा होगा कि आज का स्टेटस मैं किसी एक बंदे को शो नहीं करना चाहता और बाकी सबको शो करना चाहता हूँ, या आज का स्टेटस मैं सिर्फ उस एक बंदे को शो करना चाहता हूँ और बाकी किसी को शो नहीं करना चाहता। तो इसके लिए आपको स्टेटस की सेटिंग्स में जाकर काफ़ी लंबी सारी सेटिंग्स करना पड़ती थी, मगर अब whatsapp ने खुद ही इसका सॉल्यूशन दे दिया है कि आप सिर्फ सिंगल क्लिक में whatsapp के स्टेटस के लिए इन सेटिंग्स को कर सकते हैं और अपना बहुत सारा टाइम सेव कर सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, जस्ट आपको प्ले स्टोर पर जाके whatsapp को अपडेट कर लेना है और उसके बाद आपने स्टेटस पे आ जाना है। यहाँ देखिए कि मैं whatsapp पे एक स्टेटस लगाना चाहती हूँ, कैमरे का बटन प्रेस कर रही हूँ और यहाँ से एक अदर स्टेटस चूज़ कर लेती हूँ। यहाँ आप डायरेक्टली भी कोई फ़ोटो को कैप्चर कर सकते हैं। मेरे पास ऑलरेडी ये पड़ी हुई थी तो यहाँ से मैंने इसको कैप्चर कर लिया है। अब आप बॉटम में देख सकते हैं कि स्टेटस इंक्लूडेड 17, यानी जो मैं स्टेटस लगाती हूँ वो मैं ऑलमोस्ट 17 पर्सनस को शो करती हूँ और मेरे जो कॉन्टैक्ट्स हैं उनको मैं शो नहीं करती हूँ। इसको मैं क्लिक करके दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, अगर मैं चाहती हूँ कि ये स्टेटस मेरे सभी कॉन्टैक्ट्स को शो हो तो मैंने माय कॉन्टैक्ट्स को क्लिक कर देना है और उसके बाद डन कर देना है। तो ये जो मैं अभी स्टेटस लगाऊंगी वो मेरे सभी के सभी कॉन्टैक्ट्स को शो होगा। या अगर मैं चाहती हूँ कि मेरा जो स्टेटस है सिर्फ कुछ लोगों को शो ना हो तो उसके लिए मुझे सेकंड ऑप्शन को चूज़ करना है। ये है my contacts except this this and that, यानी अगर आप इस ऑप्शन को क्लिक करते हैं और इसके सामने ये जो ग्रीन कलर में टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको क्लिक करते हैं, यहाँ से आप उन लोगों को चूज़ कर सकते हैं जिनको आप अपना स्टेटस शो नहीं करना चाहते हैं। वो एक बड़ी लंबी सी लिस्ट भी हो सकती है या सिर्फ एक कॉन्टैक्ट के ऊपर भी आप क्लिक कर सकते हैं।
ठीक है, तो वो एक लंबी सी लिस्ट भी हो सकती है या कोई एक कॉन्टैक्ट हो सकता है जिसको आप आज का स्टेटस शो नहीं करना चाहते हैं। जस्ट आपने यहाँ पे आके कॉन्टैक्ट के आगे जो सर्कल है उसके ऊपर क्लिक करना है, तो यहाँ पे चेक मार्क लग जाएगा। तो इस तरह से करके आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर सकते हैं जिनको आज का आप स्टेटस शो नहीं करना चाहते हैं। सिर्फ एक बंदा भी हो सकता है। तो यहाँ मैं आपको फिर से बताना चाहूँगी कि ज़रूरी नहीं है कि एक लंबी सी लिस्ट हो जिनको आप अपना आज का स्टेटस नहीं दिखाना चाहते हैं, कोई एक बंदा भी हो सकता है आप जिसको आज का स्टेटस नहीं दिखाना चाहते, तो जस्ट उस कॉन्टैक्ट के आगे आपने आके चेक मार्क लगा देना है और उसके बाद ये जो ग्रीन कलर का चेक मार्क है इसको प्रेस करना है, तो आपका काम हो जाएगा। और यहाँ से बैक जाने के लिए टॉप पे जो लेफ़्ट एरो है इसको मैं प्रेस करूँगी। और अब आपको थर्ड ऑप्शन के लिए बताती हूँ जो कि है only share with. Only share में क्या आता है कि आप आज का स्टेटस जिन जिन लोगों को शो करना चाहते हैं, आप इस लिस्ट में मज़ीद लोगों को ऐड भी कर सकते हैं और रिमूव भी कर सकते हैं। इसके लिए क्या करना है, ओनली शेयर विद के सामने जो ग्रीन कलर का टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको क्लिक करना है। यहाँ पे जिन लोगों को आप स्टेटस शो करना चाहते हैं या आपने ऑलरेडी जिन लोगों को स्टेटस शो किया हुआ था उनकी लिस्ट आ जाएगी। अगर आप इस लिस्ट में से किसी को रिमूव करना चाहते हैं तो सिंपली आके आपने उस कॉन्टैक्ट के आगे वन टाइम क्लिक करना है और आपका वो कॉन्टैक्ट आज की लिस्ट में से रिमूव हो जाएगा। और अगर इस लिस्ट में आपने किसी को ऐड करना है तो, तो सिंपली उस कॉन्टैक्ट के सामने आके आपने सिंगल टाइम क्लिक करना है तो वो आज की लिस्ट में ऐड हो जाएगा जिनको आप अपना स्टेटस शो करना चाहते हैं। और ये लिस्ट आज की रेडी कर लेने के बाद आपने ये जो बॉटम में ग्रीन कलर का चेक मार्क शो हो रहा है इस पर प्रेस करना है तो आपकी लिस्ट रेडी हो जाएगी। और यहाँ से एग्ज़िट होने के लिए मैं टॉप पे जो लेफ़्ट एरो है उसको प्रेस करूँगी और उसके बाद यहाँ पे जो भी आपने ऑप्शन चूज़ की होगी डन का बटन प्रेस करेंगे तो आपका स्टेटस आपकी पसंद के लोगों को या जिन लोगों को आप शो करना चाहते हैं सिर्फ उनको ही शो होगा और वेरी इजीली वेरी क्विकली। और उसके बाद ये जो भी मैंने आपको सेटिंग्स बताई हैं वो सारी सेटिंग्स कर लेने के बाद ये जो बॉटम में आपको ग्रीन कलर के सर्कल के ऊपर वाइट एरो शो हो रहा है इसको क्लिक करना है तो आपका आज का स्टेटस अपडेट हो जाएगा। मेरे पास नेट नहीं आ रहा है इसलिए ये अपडेट नहीं हो पाया, अदरवाइज़ जैसे ही आप इसको प्रेस करेंगे तो आपका आज का स्टेटस अपडेट हो जाएगा और आपके बताए हुए लोगों को ही शो होगा। तो बस ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें और अगर चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो ठीक है, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, स्टे ट्यून्ड।